ये कहानी उस लड़के की है जो अपने ब्रेकप के बाद डिप्रेस्द होकर घर में गुमसुम रहने लगा था उसके पिता को उसकी चिंता सता रही थी पिता ने एक तरकीब सुची सौ साल पुरानी घड़ी आलमारी से निकाली बेटे को दिया और कहा जो बगल में घड़ी के दुकान से इससे कीमत पता करो बेटा जाता है लॉट कर आता है कहता है दो हजार रुपए मिल रहे हैं इसके बाद पिता कहते हैं अब इसी घड़ी के कीमत कबारी वाले से पूछ कर आओ कबाड़ी वाले के पास जाता है, लौट कर आता है, नाराज होकर कहता है केवल सो रुपए मिल रहे है पिता कहते हैं अब इसे म्यूजियूम वाले से जाकर पूछो कितनो रुपए देने वाला है बेटा जाता है म्यूजियूम वाले के पास मुस्कुरा कर लोटता है कहता है दो लाख रुपे मिल रहे हैं और म्यूजियूम वालों नी ये भी कहा है कि ये हमारे कलेक्शन की शोभा बढ़ाएगा पता कहते हैं यही तो समझाना चाह रहा हूं गलत जगा रहोगे तो तुम्हारी